Hello friends, jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, ब्लाउज की फिटिंग की सिलाई जब हम लगाते हैं ब्लाउज में तो सिर्फ ब्लाउज की फिटिंग की सिलाई लगाने से ही काम नहीं चलता है। हमें ब्लाउज की फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद भी और एक काम करना होता है जो बहुत ही ज़रूरी है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप मेरे सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इस ब्लाउज को इस प्रकार से रेडी करके रखा हुआ है और दोनों साइड्स मैंने इस ब्लाउज की बराबर करके रखी हुई है। ये देखिए, अब इसमें हमें आस्तीन अटैच करना है और उसके बाद ब्लाउज की फिटिंग करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आस्तीन अटैच करेंगे, उसके बाद हम ब्लाउज की फिटिंग करेंगे। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार से हम इसको खोल देते हैं और सबसे पहले हम एक साइड का आस्तीन अटैच करते हैं, उसके बाद दूसरे साइड का आस्तीन अटैच करेंगे। तो देखिए आस्तीन को बराबर इस तरह से रखेंगे और देखिए शोल्डर्स के जो जॉइंट है वहाँ पर आस्तीन को इस प्रकार से रखना है बराबर सेंटर से मिला के। और एक बात का आपको और ध्यान रखना है कि आपको ये भी चेक कर लेना है कि आपके ब्लाउज की सीधी साइड और उल्टी साइड कौन सी है। तो आपको बिल्कुल आस्तीन की सीधी साइड को ब्लाउज की सीधी साइड के ऊपर रखना है और उल्टी साइड ऊपर की तरफ रखना है और इस प्रकार से आपको आस्तीन को अटैच कर लेना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमारा ये आस्तीन आगे की तरफ हमने इसको अटैच कर लिया है। अब इसी के ऊपर से डबल सिलाई चलाते हुए हमें पीछे वाला जो पार्ट है उसको भी अटैच कर लेना है। तो देखिए आस्तीन का ये पीछे वाला पार्ट है, तो इसको इस तरह से हम पीछे वाले पल्ले की तरफ अटैच कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से एक सिलाई हमने चलाई। अब फिर से यहाँ से हमें डबल सिलाई चलानी है, इससे ये अच्छे से अभी मजबूती के साथ आस्तीन लग जाता है। और देखिए जहाँ से हमने स्टार्ट किया था आस्तीन लगाना, वहीं पे लाके इसको यहाँ पे फिनिश कर लेना है। अब इसके बाद देखिए इसको इस तरह से नाखून से क्रेच कर लेंगे आस्तीन के ऊपर से। अब दूसरी तरफ का भी आस्तीन हम अटैच कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अपना आस्तीन ले लेते हैं और देखिए ये जो सेंटर है यहाँ से हमें आस्तीन को यहाँ पे अटैच कर लेना है। तो देखिए शोल्डर का जो जॉइंट है फिर से हम वही उसी प्रकार से आस्तीन को अटैच करेंगे इस तरफ भी। और देखिए खास करके आपको आस्तीन लगाते वक्त इस बात का ध्यान रखना है कि आपका सामने वाला जो ये पार्ट है आस्तीन का, ये बिल्कुल सामने की तरफ ही लगना चाहिए और पीछे वाला पार्ट है तो वो पीछे पल्ले की तरफ ही लगना चाहिए। इस बात का ध्यान रखेंगे, नहीं तो बहुत सारे बिगिनर्स जो होते हैं उनके हाथ से ये गलती हो जाती है कि उनका सामने वाला पार्ट पीछे की तरफ चला जाता है और पीछे का सामने की तरफ हो जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए हम आस्तीन को लगा लेते हैं। और देखिए आपको यहाँ पर ख़ास करके ये ध्यान में रखना है कि आपका जो आस्तीन का कट है और ब्लाउज का ये जो कट है, ये दोनों फिटिंग के कट्स है, तो ये बराबर आमने सामने आना चाहिए। ये देखिए हमारे ब्लाउज में ये बराबर आमने सामने आ रहा है, लेकिन अगर आपके ब्लाउज में ये आगे पीछे हो रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है, तो इसका सोल्यूशन भी मैंने पहले की वीडियो में बताया हुआ है। Blouse fitting से रिलेटेड और भी वीडियो मैंने पहले ही शेयर किया हुआ है अपने चैनल पर, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं और आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिल सकता है। अब देखिए पीछे पल्ले की तरफ हमारी आस्तीन जो ये बराबर लग गई है, बराबर फिटिंग वाला जो कट है वो आमने सामने आया हुआ है दोनों का। अब सामने वाले पल्ले में हमें एक बार ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि देखिए सामने की तरफ हम आर्म होल को थोड़ा गहरा खांसते हैं, तो इसको हमें आस्तीन को सबसे पहले चेक कर लेना है, उसके बाद ही आस्तीन को यहाँ पे अटैच कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए हम इसको पहले इस प्रकार से चेक कर लेते हैं कि बराबर दोनों कट सामने सामने आ रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने की तरफ आ, फिटिंग वाला कट जो है ब्लाउज का वो थोड़ा आगे की तरफ आ रहा है और आस्तीन का जो कट है वो थोड़ा अंदर की तरफ आ रहा है। तो यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है इसको हमें कैसे यहाँ पे कवर करना है इस बारे में आपको बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पर ये जो अंतर आया हुआ है ये आधा इंच से भी कम है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये आधा इंच तक नहीं है, ये थोड़ा आधा इंच से कम है। तो इसको हमें यहाँ पे कवर कर लेना है। अब ये जो ब्लाउज है ये टू बाई टू का ब्लाउज है और ये ब्लाउज जो होता है इस तरह से थोड़ा सा खींच जाता है, ये यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेचेबल हो जाता है, तो इसको हमें थोड़ा सा खींच के लगाने में आसानी हो जाएगी। तो चलिए इसको हम आस्तीन को यहाँ पे अच्छे से फिक्स कर लेते हैं। तो देखिए आस्तीन को थोड़ा सा हमें इस प्रकार से नीचे से हल्का खींचना है, ज़्यादा नहीं खींचना है। और खींचना कहाँ से आपको बिल्कुल शोल्डर का जो जॉइंट है वहाँ पर सुई को आपको इस तरह से अंदर करके रखना है और उसके बाद से ही आपको इसको आस्तीन को इस तरह से हल्का खींचते हुए लगाना है। और देखिए अगर आप थोड़ी दूरी पर अगर आस्तीन लगा लेते हैं और थोड़ी दूरी के बाद से आप अगर आस्तीन को खींच के लगाएंगे तो आपके सामने की तरफ जो है आस्तीन में फुगा आ सकता है, थोड़ा सा फुलान आ सकता है। तो आपको इसी प्रकार से सुई को बराबर शोल्डर के जॉइंट के ऊपर अंदर की तरफ करके रखना है और यही से देखिए इस प्रकार से आस्तीन को खींचते हुए थोड़ा हल्का हल्का खींचते हुए लगा लेना है। और देखिए जब आप जहाँ से खींचना स्टार्ट करते हैं तो वहीं से आपको कंटिन्यू इसको थोड़ा सा हल्का हल्का खींचते हुए ही आस्तीन को अटैच कर लेना है। बीच में कहीं पर भी आप लूज छोड़ते हैं तो वहाँ पर आपके आस्तीन में फुगा बन सकता है, तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो देखिए जैसे आप खींचना स्टार्ट करते हैं बिल्कुल लगातार आपको उसको वैसे ही हल्का हल्का खींचते हुए ही पूरे आस्तीन को लगा लेना है। तो देखिए सामने की तरफ हमने इसको हल्का खींचते हुए लगाया हुआ है। तो ये जो हमारी जो कट्स है देखिए बिल्कुल यहाँ पर ये ब्लाउज का जो कट है ये यहाँ पर है और आस्तीन का कट यहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल एक पॉइंट जितना यहाँ पे अंतर बचा हुआ है। तो इससे आपके blouse fitting के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, आपकी blouse fitting परफेक्ट आएगी। लेकिन इससे ज़्यादा डिस्टेंस बचता है, आ, दो पॉइंट, एक पॉइंट या दो पॉइंट से ज़्यादा आधा इंच तक अगर डिस्टेंस रहता है तो आपके ब्लाउज की फिटिंग बिल्कुल भी सही नहीं आएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल एक पॉइंट या यहाँ पे इतना अंतर रहता है तो आपके ब्लाउज की फिटिंग में कोई असर नहीं पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर अब हम आस्तीन में डबल सिलाई चला लेते हैं। तो इसको इस तरह से पलटेंगे और यहाँ पर एक डबल सिलाई लगा देते हैं।
देखिए, मैं कभी भी अपने वीडियो में आपको हमेशा बताती हूँ कि आपको आस्तीन को कभी भी खींच के नहीं लगाना है, ना सामने वाले पल्ले की तरफ ना पीछे वाले पल्ले की तरफ। लेकिन इस प्रकार की अगर प्रॉब्लम आपके ब्लाउज़ में आती है, पीछे की तरफ आपकी आस्तीन बराबर लग रही है और सामने की तरफ थोड़ा सा कम पड़ रही है, तो इस प्रकार से हल्का खींच के आप लगा सकते हैं। तो देखिए, हमारी आस्तीन जो है यहाँ पर बराबर लग गई है। इस प्रकार से हल्का हल्का अगर आप खींच के लगाएंगे तो आपकी आस्तीन यहाँ पे बराबर फिक्स हो जाएगी। तो इस तरह से आप थोड़ा हल्का खींच के लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं खींचना है, नहीं तो आपके सामने की तरफ जो है, देखिए यहाँ सामने की तरफ आप देख सकते हैं, अगर ज़्यादा खींच के लगाएंगे तो फुग्गा आ सकता है। इस प्रकार से अगर आप बिल्कुल शोल्डर से ही इसको खींचते हुए लगाएंगे आस्तीन को, तो इस प्रकार से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आपकी आस्तीन लग जाएगी और कहीं पर भी आपके आस्तीन में फूला नहीं आएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो अब इसके बाद हम यहाँ पर ब्लाउज की फिटिंग कर लेते हैं। तो इस प्रकार से देखिए बराबर दोनों पीछे और सामने का पल्ला जो है बराबर इस तरह से मिला के रखेंगे, आस्तीन को भी इस तरह से बराबर मिला के रखेंगे और सीधी साइड के ऊपर से हमें इस प्रकार से एक साइड से सिलाई चलानी है। और इसके बाद देखिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको इस प्रकार से कट कर लेंगे। अब इसको हम उल्टी तरफ पलट लेते हैं और उल्टी साइड की तरफ से भी हमें इसको पलट के एक सिलाई चलाना है। तो देखिए इस प्रकार से उल्टा करने के बाद यहाँ पर हमें इस प्रकार से किनारे किनारे से एक सिलाई चला देनी है। इस प्रकार से सिलाई चलाने से क्या होता है कि हमें फिटिंग नाप डालने में बहुत आसानी हो जाती है ब्लाउज में। तो देखिए इस प्रकार से हमने ये सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद हम अपने ब्लाउज में फिटिंग नाप डाल देते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखिए ये आई पट्टी है, तो आई पट्टी को हमें यहाँ तक इस प्रकार से छोड़ देना है। एक इंच की ये आई पट्टी है तो इसको हमें छोड़ देना है और इस प्रकार से देखिए टेप को रखना है बिल्कुल आई पट्टी को छोड़ के, और आपका कमर का जो भी नाप है उसको यहाँ पे डाल देना है। तो कमर का हमें यहाँ पे फोर्थ पार्ट लेना है। चौंतीस इंच कमर है इस ब्लाउज में, तो यहाँ पर हम चौंतीस का फोर्थ पार्ट लेंगे साढ़े आठ इंच। तो देखिए इस प्रकार से साढ़े आठ इंच पर एक निशान लगाएंगे। तो देखिए इसको मैं दूसरे चौक से लगा देती हूँ, आपको शायद ये दिख नहीं रहा होगा। तो इसको मैंने यहाँ पे देखिए साढ़े आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग की है। तो ये हो गया हमारा कमर का फोर्थ पार्ट। और इसके बाद देखिए अब हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। यहाँ पर चेस्ट है बयालीस इंच, तो उसका फोर्थ पार्ट यहाँ पर साढ़े दस इंच होगा। तो यहाँ से देखिए आई पट्टी को हमें इस प्रकार से बिल्कुल छोड़ देना है, जैसे नीचे की तरफ हमने छोड़ा है कमर की तरफ, उसी प्रकार से ऊपर की तरफ भी इस प्रकार से आई पट्टी को छोड़ के हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है यहाँ पे साढ़े दस इंच। तो साढ़े दस इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। और देखिए ये जो ब्लाउज है ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है टू बाई टू का, तो इसको हम थोड़ा सा खींच के इस प्रकार से मार्किंग करेंगे, ठीक है। अब इसी के साथ साथ हमें आर्महोल को भी चेक कर लेना है।
तो आर्मोल है यहाँ पर साढ़े सत्रह इंच, तो उसका यहाँ पे आधा करेंगे तो पौने नौ इंच हो जाएगा। तो यहाँ पर ये बराबर पौने नौ इंच आ रहा है। तो इसी प्रकार से आपके ब्लाउज में जो भी मेजरमेंट है आर्मोल का, उसको आपको चेक कर लेना है। अब इसके बाद देखिए मोरी है इस ब्लाउज में साढ़े बारह इंच, उसका आधा करेंगे तो सवा छः इंच हो जाएगा। और सवा छः इंच पर इस तरह से मार्किंग करके तीनों निशानों को मिलाते हुए हमें फिटिंग की सिलाई डाल देनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे वीडियो का कुछ हिस्सा है जो कवर नहीं हो पाया, उसके कारण यहाँ पर आपको इस साइड के ब्लाउज की फिटिंग जो है देखने को नहीं मिलेगी। इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ, लेकिन आपको दूसरे साइड का फिटिंग मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। तो देखिए सेम उसी प्रकार से हमने सीधे साइड से सिलाई चला के उल्टी साइड ब्लाउज को पलट दिया है और किनारे किनारे इस प्रकार से सिलाई चला देंगे। अब इस प्रकार से सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पे फिटिंग नाप डालेंगे, उसके बाद हम फिटिंग की सिलाई चलाएंगे, ठीक है। तो इस साइड देखिए हम इसको इस तरह से पलट देते हैं ब्लाउज को, और देखिए ये हुक वाला साइड है ब्लाउज का, तो इस तरफ हम का यहाँ पे फिटिंग नाप डाल देते हैं। तो कमर का यहाँ पे फोर पार्ट ले लेंगे। तो हुक पट्टी है तो हुक पट्टी से हमें पूरा इस तरह से टेप को मिला के रखना है और फोर पार्ट लेना है कमर का साढ़े आठ इंच, और साढ़े आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। अब चेस्ट का यहाँ पर फोर पार्ट लेंगे साढ़े दस इंच, तो इस प्रकार से देखिए थोड़ा हल्का खींचेंगे इसको और इसके बाद यहाँ पे साढ़े दस इंच पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए चेस्ट का ये हो गया फोर पार्ट साढ़े दस इंच। अब आर्मोल को भी इस तरफ भी हम चेक करते हैं। फ्रेंड्स देखिए आर्मोल आपको दोनों तरफ चेक कर लेना, ऐसा नहीं कि एक तरफ चेक किया और दूसरे तरफ चेक नहीं किया। तो दोनों तरफ आपको आर्मोल को अच्छे से इस तरह से चेक कर लेना है। तो दूसरे तरफ भी हमारे ब्लाउज में आर्मोल बराबर है पौने नौ इंच। अब इसके बाद हम मोरी का मार्किंग कर लेते हैं सवा छः इंच पर, और इन तीनों निशानों को मिलाते हुए हमें फिटिंग की सिलाई डाल देनी है। तो इस प्रकार से देखिए हम यहाँ पे फिटिंग की सिलाई डाल देते हैं। तो देखिए बराबर तीनों निशानों को हमें मिलाते हुए इस प्रकार से फिटिंग की सिलाई डाल देनी है। तो देखिए इसी प्रकार से हमने आई वाले साइड की भी फिटिंग की थी, लेकिन वो जो हिस्सा है कवर नहीं हो पाया था, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। लेकिन इस साइड पे मैंने जिस प्रकार से सिलाई डाली है फिटिंग की, उसी प्रकार से आपको फिटिंग की सिलाई डालनी है और एक दो सिलाई और एक्स्ट्रा लगानी है, जो मैंने यहाँ पे लगा दी है इस ब्लाउज में। अब देखिए दोनों साइड ब्लाउज की फिटिंग करने के बाद एक काम आपको यहाँ पे ज़रूर से कर लेना चाहिए। तो वो कौन सा काम है देखिए इस प्रकार से आपको टेप को रखना है और ये देखिए आई पट्टी है, इसको छोड़ के हमें टेप को रखना है। जहाँ पर हम आई लगाते हैं वहाँ से ही हमें इस टेप को इस प्रकार से रखना है। ये देखिए यहाँ पर हम अपना आई लगाएंगे तो यहाँ से हमें टेप को रखना है और पूरे ब्लाउज की यहाँ पे कमर नाप लेना है कि ये जो हमने फिटिंग की है ब्लाउज की, तो इस ब्लाउज की फिटिंग करने के बाद जो कमर है ये बराबर आई हुई है कि नहीं, इसको आपको चेक कर लेना है। क्योंकि देखिए फिटिंग की सिलाई डालने से पूरे ब्लाउज की फिटिंग नहीं हो जाती है, आपको एक बार इस प्रकार से चेक कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए देख सकते हैं चौंतीस इंच कमर है इस ब्लाउज में, तो आधा इंच जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा आ रहा है।
तो इस प्रकार से देखिए, हो सकता है आपके ब्लाउज़ में भी कम ज़्यादा हो तो आपको एक बार इस प्रकार से Blouse Fitting करने के बाद कमर को नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको टेप से नाप के दिखाया। इसके अलावा आप आपके पास जो नाप नाप का जो ब्लाउज है उससे भी आप नाप सकते हैं। तो इस प्रकार से देखिए बराबर आई पट्टी से आई पट्टी को मिला के रखेंगे और यहाँ पर ये जो आई बना हुआ है इसको आपको ध्यान में रखते हुए बराबर यहाँ पर आई पट्टी से आई पट्टी मिला के रखना है दोनों ब्लाउज का। और इस प्रकार से हम इसको नापते हैं ब्लाउज को। तो ये देखिए, देखते हैं कि हमारा ये जो नाप का ब्लाउज है ये और जो हमने तैयार किया हुआ है ब्लाउज, दोनों का कमर बराबर है कि नहीं, इसको आपको देख लेना है। तो चलिए इसको देखते हैं कि ये बराबर है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये बराबर आधा इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा आ रहा है। तो देखिए ये हमारा जो टेप से हमने नापा था यहाँ पर, तो ये बराबर आधा इंच ही एक्स्ट्रा आया था और ब्लाउज़ से हमने नापा तो भी ये आधा इंच एक्स्ट्रा आ रहा है। तो यहाँ पर हमें इसको कवर कर लेना है, ठीक है। तो जो आधा इंच एक्स्ट्रा आ रहा है तो इसको हमें दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा दबाना है। तो देखिए फिटिंग की जो सिलाई हमने लगाई थी उस सिलाई से हमें बिल्कुल एक पॉइंट दूरी से इस सिलाई को चलाना है। तो इस सिलाई को देखिए इस प्रकार से चलाएंगे और बिल्कुल फिटिंग वाले सिलाई से यहाँ पे मिलाते हुए इस सिलाई को लगाना है। तो देखिए बराबर इस प्रकार से यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अब दूसरे तरफ भी हम इसी प्रकार से एक पॉइंट की दूरी से सिलाई को चलाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको यहाँ पे मार्किंग करके दिखाती हूँ, ये फिटिंग वाली सिलाई है और इससे हमें बिल्कुल एक पॉइंट की दूरी से इस सिलाई को चलाना है। तो देखिए इसी प्रकार से अगर आपके ब्लाउज में आ, कमर कम ज़्यादा हो जाती है तो आपको दोनों तरफ जो है फिटिंग की सिलाई के बाद आपको इस तरह से थोड़ा-थोड़ा दबाना है। इस प्रकार से आप एक-एक सिलाई लगा देंगे दोनों तरफ तो आपके जो कमर में जो एक्स्ट्रा आ रहा है वो कवर हो जाएगा। तो इस सिलाई को आपको बराबर फिटिंग वाली सिलाई के साथ देखिए मैंने यहाँ पे बराबर मिलाते हुए इसको लाया हुआ है सिलाई को, और इसी प्रकार से आपको भी सिलाई डाल देना है। अब इस सिलाई को लगाने के बाद हम एक बार और चेक कर लेते हैं कि हमारे ब्लाउज की जो कमर है बराबर हुई है कि नहीं। तो दोनों ब्लाउज को इस प्रकार से पकड़ेंगे और देखिए नाप वाले ब्लाउज से हम इसको नाप लेते हैं। तो दोनों ब्लाउज का जो कमर है देखिए बराबर है, कोई भी कम ज़्यादा नहीं है। इसी प्रकार से अगर आपके ब्लाउज में कम ज़्यादा हो जाता है फिटिंग की सिलाई डालने के बाद तो आपको इस तरह से चेक कर लेना है और जितना एक्स्ट्रा हो रहा है उसी के हिसाब से आपको दोनों तरफ सिलाई डाल देनी है। देखिए कमर के साथ साथ आपको चेस्ट को भी एक बार ज़रूर चेक कर लेना चाहिए इस प्रकार से। यहाँ पर मैंने ब्लाउज को उल्टा करके रखा हुआ है नाप वाले ब्लाउज को, और जो मैंने ब्लाउज रेडी किया उसको भी यहाँ पर उल्टा करके रखा है। और यहाँ पर देखिए ये जो नाप वाला ब्लाउज है इसकी फिटिंग की सिलाई है जहाँ पर मैंने चौक का निशान लगाया है, और दोनों को इस तरह से यहाँ पे देख लेंगे, चेक कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो नाप वाला ब्लाउज है और मैंने तैयार किया है ब्लाउज़, दोनों का यहाँ पे जो यहाँ पे मैंने फोर पार्ट लिया हुआ है, वो बराबर आ रहा है इस तरफ। अब दूसरी तरफ भी हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये फिटिंग वाली ही लाइन है, इसको मैंने खींचा था लेकिन वीडियो का कुछ पार्ट मिस होने के कारण आप इसको देख नहीं पाए हैं। तो देखिए ये जो हमारा सिलाई यहाँ पे लगा हुआ है नाप वाले ब्लाउज में फिटिंग का, तो इसको हमें इस तरह से बराबर मिला के देखना है। और ये देखिए बराबर आई पट्टी को आई पट्टी से मिला के रखेंगे और इस प्रकार से यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा नाप वाला जो ब्लाउज है और जो मैंने तैयार किया है ब्लाउज़, दोनों का यहाँ पे ये चेस्ट जो है ये बराबर यहाँ नाप यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो ब्लाउज है बराबर कंप्लीट हो गया है और ब्लाउज की फिटिंग हमने पूरी कर ली है। तो फ्रेंड्स यही एक काम होता है कि आपको blouse fitting करने के बाद एक बार ज़रूर करना चाहिए। नाप वाले ब्लाउज से आपको इस प्रकार से नापना है। Blouse fitting करने के बाद एक बार ज़रूर नाप के देखिएगा और उसके बाद जो कम ज़्यादा होता है उसको आपको ठीक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ही आपके ब्लाउज की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। देखिए सिर्फ ब्लाउज में फिटिंग की सिलाई लगाने से ब्लाउज में फिटिंग नहीं आती है। इस प्रकार से आपको आपके पास जो नाप वाला ब्लाउज है उससे आपको एक बार ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, तभी आपके ब्लाउज में फिटिंग सही से आ जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आपका जो भी सवाल है आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.